Hi guys, welcome to all of you, myself CA Jay Chawla. बच्चों, ये लेक्चर की जो सीरीज़ आप देख रहे हैं, ये लेक्चर की सीरीज़ में आपको जितने भी सारे लेक्चर्स दिए जा रहे हैं वो लेक्चर्स किस रिगार्डिंग हैं? वो लेक्चर्स हैं जो ICAI ने अपने मॉड्यूल्स में अपडेशंस किया है। मैं अमेंडमेंट वर्ड नहीं बोलूंगा, प्लीज कृपया करके आप भी ना बोलें क्योंकि अमेंडमेंट्स नहीं हैं। अमेंडमेंट्स जो हैं उसके दो लेक्चर मैं यूट्यूब पे डाल रहा हूं साथ साथ। जब तक आप ये लेक्चर देख रहे होंगे तब तक शायद एक लेक्चर तो यूट्यूब पे दिख भी आपको दिख चुका होगा। तो ICAI ने अपने मॉड्यूल्स में जो अपडेशंस किए हैं, अपडेशंस कुछ क्वेश्चंस ऐड किए हैं, कुछ एग्जाम्पल्स ऐड किए हैं, इलस्ट्रेशंस ऐड किए हैं और कुछ नए पैराग्राफ्स डाले हैं। नए पैराग्राफ्स मतलब कोई नई चीजें नहीं आई हैं, उन्हीं पैराग्राफ्स को चेंज किया है, कुछ चार्ट्स डाले हैं। उसी के रिगार्डिंग ये लेक्चर्स आपको दिए जा रहे हैं। मेरी बात बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा क्योंकि अगर आप ये लेक्चर नहीं देख, देखते हो तो आपको आगे आने वाले लेक्चर्स में कुछ डाउट जा सकता है और उसके लिए आप लगाओगे मुझे कॉल, या आप लगाओगे, आप लगाओगे मेरी टीम को कॉल, या फिर आप करोगे हमें व्हाट्सएप या मेल। और अगर आपको उन चीजों का जवाब नहीं मिला तो आप हो जाओगे फ्रस्ट्रेट, और उसके बाद आप जब हमें करोगे, मुझे स्पेशली व्हाट्सएप करोगे तो मैं हो जाऊंगा फ्रस्ट्रेट और हो सकता है कि मैं आपको चिल्ला दूं। क्यों? क्योंकि मैं आपको यही पूछूंगा कि भैया लेक्चर नंबर वन देखा था कि नहीं देखा था। तो ये लेक्चर नंबर वन प्लीज कृपया करके देख लीजिएगा ताकि आपको कोई डाउट ना हो। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात, ये लेक्चर्स किस रिगार्डिंग है? एफआर के जितने भी अपडेशंस हैं, updations made by ICAI in its new study mat, in its new study material, उसके रिगार्डिंग है, ठीक है ना। अच्छा, ये अपडेशंस के जितने भी चीजें इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको इन लेक्चर्स में प्रोवाइड की हुई है। अच्छा, मैं आपको अपनी तरफ से क्या दूंगा? मैं आपको अपनी तरफ से दूंगा PDF soft copy, PDF soft copy. Sir ji ये पीडीएफ सॉफ्ट कॉपी आप सब आपको कहां से मिलेगी? आप जाएंगे गूगल में, आप जाएंगे गूगल में, ठीक है ना, हमारी जो Vsmart वेबसाइट है आप उसमें जाएंगे, buy your course by faculty name, नीचे आपको फैकल्टी का नेम दिखेगा, यहां पर फैकल्टी आपको सीए जय चावला दिख रहे हैं, आप उसमें जाएंगे। आप जैसे ही इसमें आएंगे आपको ये वाला प्रोडक्ट दिखेगा। ऑब्वियसली आपने यही वाला परचेज किया होगा। अगर आपने ये वाला परचेज नहीं किया है, हो सकता है आपका एग्जिस्टिंग आपने कोई सुपर फोर्टी फास्ट ट्रैक लिया हो या फिर एग्जिस्टिंग आपने कोई बूस्टर बैच करंटली लिया हो तीन या पांच फरवरी के बाद, पांच फरवरी 2021 के बाद, तो हो सकता है आपने अगर बूस्टर लिया है या फिर आपने सुपर फोर्टी लिया है तो भी आप इसी में जाएंगे, तो भी आप इसी में जाएंगे, आप इसके अंदर जाएंगे।
जब आप इसके अंदर जाएंगे तो इसमें आपको यहां डेमो बुक्स करके दिखेगा, डेमो बुक्स। डेमो बुक्स के अंदर जाएंगे, सॉरी माफी चाहता हूं, रुक जाइए, डेमो बुक्स में नहीं जाना था, सॉरी। आपको यहां जाना है सेकंड नंबर पॉइंट पे, online download lectures. Online download lectures के अंदर आपको क्लिक करना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहां दिखेगा कोर्स पीडीएफ। आप इस कोर्स पीडीएफ के अंदर जाएंगे और इसमें सारे के सारे कोर्स पीडीएफ आपको दिखेंगे, सारे के सारे कोर्स पीडीएफ आपको प्रोवाइडेड दिखेंगे। आई मेरी बात समझ में कि नहीं? सारे के सारे कोर्स पीडीएफ आपको दिखेंगे। सो गाइस, ये कोर्स पीडीएफ, जैसे 1 मार्च का कोर्स पीडीएफ, मतलब डेट पे आपको ध्यान नहीं देना, ये आपको पीडीएफ फाइल सारी दिखेंगी, ठीक है ना। अच्छा सर जी, पीडीएफ सॉफ्ट कॉपी आपको दी जा रही है। अच्छा, दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अभी तक जिस टाइम पर मैं ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूं, मैं ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूं आज 1 मार्च को, अभी तक मैंने सारे पीडीएफ प्रोवाइड नहीं किए हैं। मैं डेली बेसिस पर पीडीएफ अपडेट करता जाऊंगा उसी ड्राइव में, मतलब यहीं पर आपके पीडीएफ्स आपको अपडेट होते जाएंगे, इसमें और ऐड होते जाएंगे, topic by topic, topic by topic और ऐड होते जाएंगे, ठीक है ना। तो पीडीएफ सॉफ्ट कॉपी आपको मिल रही है, साथ साथ अपडेट होता जाएगा। सर जी ये फाइनली अपडेट कब तक होगा? लगभग 10-12 दिन में अपडेट हो जाएगा। अच्छा, तीसरा सर जी, इनमें जो पीडीएफ्स हैं, अब जैसे मैं पीडीएफ में, मैं किसी भी पीडीएफ में जाऊं, जैसे इंड एएस 116 में चले जाते हैं। अब जैसे 116 की बात करें तो 116 में जितने भी नए क्वेश्चंस ऐड हुए हैं, 116 में अगर मान लीजिए कोई अमेंडमेंट आया है, 116 तो मैंने वैसे पूरा ही कवर किया है, मैं कुछ और बोल देता हूं। जैसे 105, हाँ जैसे 105, 105 में अब अगर आप देखेंगे तो 105 में क्या है, उन्होंने कोई अपडेशन अमेंडमेंट तो किया ही नहीं है, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल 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 आपको दिखेगा, देखो उन्होंने एग्जाम्पल्स ही एग्जाम्पल्स ऐड किए हैं और उन्होंने नीचे नीचे उन्होंने एक दो क्वेश्चंस डाले हैं। तो मैंने 105 का लेक्चर आपको प्रोवाइड ही नहीं किया है। क्यों? क्योंकि मुझे कहीं से कहीं तक ऐसा नहीं लगा कि ये बच्चों से बनेगा नहीं। इसका मतलब क्या बोलना चाह रहा हूं मैं, इसका मतलब यह बोलना चाह रहा हूं कि जितने भी एफआर में अपडेटेड अपडेशंस हुए हैं, मैंने selected questions with solutions, selected मतलब इसमें most important, along with concepts, are provided. मतलब अगर मान लीजिए ICAI ने 100 क्वेश्चंस ऐड किए होंगे, 100 किए नहीं है, 100 से ज्यादा ही किए हैं, मान लीजिए आपने 150, 180 किए हैं, तो मैंने इंपॉर्टेंट 60-70 क्वेश्चंस को की वीडियो क्लिप्स आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। वो वीडियो क्लिप्स कौन से हैं? मेरी जो अभी करंटली, करंटली क्या लगभग मेरा एफआर का बैच खत्म पे होने आया है, एफआर रेगुलर कोर्स का बैच। एफआर रेगुलर कोर्स में मैं इन सारे अपडेशंस को कवर अप करता जा रहा हूं, मैं सारे के सारे अपडेशंस कवर करता जा रहा हूं। FR regular course is as per my institute new material, institute updated material. तो मैंने उन्हीं एफआर के जो मैंने लेक्चर्स लिए हैं उसमें मैंने जितने भी, अ, अपडेशंस डिस्कस किए हैं उनमें से कुछ, उनमें से मैंने वीडियोस को एडिट किया है और जो जो मुझे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लगे, मुझे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लगे, जो मुझे लगा कि ये बच्चों को अलग से करना चाहिए, वो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। और ये ऐसा नहीं कि मैं अभी आपको ऐसा बता रहा हूं, ये मैंने पहले से ही अनाउंसमेंट कर दिया था कि मैं सारे के सारे क्वेश्चंस डिस्कस नहीं करूंगा, मैं सिर्फ और सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स जो नए ऐड हुए हैं, जो स्टूडेंट को पता होने चाहिए, वो डिस्कस करूंगा। सर बाकी का क्या करेंगे, जो क्वेश्चंस आपने डिस्कस नहीं किए हैं या जो छुटपुट का कंसेप्ट्स हैं जो आपने डिस्कस नहीं किए, जो हमें आप प्रोवाइड नहीं करे, उनका क्या करेंगे? उनका आप सेल्फ स्टडी कर सकते हो, क्योंकि जो मैंने आपको पीडीएफ फाइल दिया है, पीडीएफ फाइल आपको पूरा पूरा प्रोवाइड किया गया है। मतलब पीडीएफ फाइल आपको पूरा का पूरा मिलेगा, पीडीएफ फाइल में कोई दिक्कत नहीं है, आप पूरा का पूरा, अ, इसके अलावा रेफर कर सकते हो, ठीक है ना। अच्छा जी, अच्छा जी, तो इसका मतलब मैं बोल देता हूं नॉट कवर्ड वेरी सिंपल और रिपीटेटिव क्वेश्चंस, ठीक है ना, या फिर एग्जाम्पल्स, ठीक है। एक और बात ये बताना चाहता हूं मैं कि इंस्टीट्यूट ने जितने भी क्वेश्चंस ऐड किए हैं अपने न्यू मॉड्यूल में, I found जब मैंने अपनी एफआर की रेगुलर कोर्स में पढ़ाना शुरू किया इन, uh, इंस्टीट्यूट के नए मॉड्यूल के अकॉर्डिंग, तो मुझे ये रियलाइज हुआ कि maximum questions are taken from existing RTPs and MTPs. तो maximum questions are taken by ICAI from existing RTPs एमटीपीस या फिर past exam papers. Past exam papers में से तो बहुत ही कम, बट आरटीपीस और एमटीपीस में से मुझे दिखे, ठीक है ना। तो मैक्सिमम इंस्टीट्यूट ने यहीं से लिया है, जबकि हमारा खुद का भी हमने, मैंने अपना एक कंपाइलर जो निकाला है उसमें भी मैंने सारे आरटीपी, एमटीपी और पास्ट एग्जाम पेपर्स कवर किए हैं, ठीक है। अच्छा जी सर जी, ये टोटल नंबर ऑफ लेक्चर्स कितने होंगे? बेटा मैं एट प्रेजेंट दिस टाइम मैं आपको ये एग्जैक्टली तो नहीं बता सकता कि टोटल नंबर ऑफ लेक्चर्स कितने होंगे। मैं पहले आपको दिखा देता हूं कि आपको टोटल लेक्चर्स कहां से मिलेंगे, कैसे मिलेंगे। अच्छा, ये तो कोर्स पीडीएफ हो गया, ठीक है ना। अच्छा, टोटल नंबर ऑफ लेक्चर्स के लिए आपको यहां देखोगे ये इंक्रिप्टेड लेक्चर्स आपको लेक्चर नंबर 2 से मिलना शुरू हो गया हो, हो गया है। लेक्चर नंबर 2 जैसे इंड एएस 23 के ऊपर है, लेक्चर नंबर 3 इंड एएस 41 के ऊपर है। मैंने कोशिश की है कि हर एक इंड एएस के ऊपर मैंने एक एक लेक्चर दिया है, हर एक इंड एएस के ऊपर मैंने एक एक लेक्चर दिया है। अगर कोई लेक्चर एक इंड एएस पे ऊपर बहुत ज्यादा बड़ा हो रहा है, 5-6 घंटे का हो रहा है, तो मैंने उसको 2 लेक्चर्स में डिवाइड कर लिया है या मैंने उसको पार्ट्स पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। तो इस तरीके से आपको सारे लेक्चर्स प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है ना। मैं एट प्रेजेंट इस, इस टाइम पे ये नहीं बता सकता कि टोटल नंबर ऑफ लेक्चर्स कितने होंगे। क्यों ऐसा नहीं बता सकता? क्योंकि अभी भी मेरी रेगुलर कोर्स की रिकॉर्डिंग रनिंग चल रही है और हमारा मॉड्यूल 3 अब जाके शुरू हुआ है, तो मॉड्यूल 3 जैसे ही खत्म हो जाएगा टोटल लेक्चर्स फाइनल हो जाएंगे। अच्छा सर जी, कब तक आप पूरे लेक्चर्स अपलोड कर लोगे? आ, बेटा मैं मार्च एंड, मतलब thirty first March, thirty first March I will upload, I will complete the recording and lectures will be uploaded till 31st March 21. इसका मतलब क्या? अगर आप लेक्चर्स देखना शुरू कर रहे हैं और अभी 31 मार्च कंप्लीट नहीं हुई है और आपने पूरे लेक्चर्स जितने अपलोड हुए हैं आपने वो देख लिए हैं, प्लीज बच्चे मैं आपको हाथ जोड़ के बोल रहा हूं, आप 31 मार्च तक का वेट करेंगे। अगर आप 31 मार्च से पहले इंपेशेंटली मुझे व्हाट्सएप कर रहे हैं, मुझे फोन कर रहे हैं, मुझे मैसेजेस कर रहे हैं, vsmart टीम को फोन कर रहे हैं, मेल्स कर रहे हैं, मैसेजेस कर रहे हैं कि सर बाकी के कब अपलोड होंगे, बाकी के कब अपलोड होंगे, बाकी के कब अपलोड, कब अपलोड होंगे, तो बच्चों अगर आप इंपेशेंट हो सकते हो तो कोई भी हो सकता है, फिर मैं भी हो सकता हूं। अगर आप इंसान हो तो मैं भी इंसान हूं। सो प्लीज 31 मार्च से पहले कोई भी क्वेश्चन नहीं रेज किया जाएगा कि सर बाकी के लेक्चर्स कब अपलोड होंगे। मैं हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रहा हूं, अगर किसी का भी मुझे ये कमेंट आया कहीं पे भी, किसी भी प्लेटफॉर्म पे, चाहे वो सोशल मीडिया पे हो, चाहे टेलीग्राम पे हो, चाहे, अ, यूट्यूब पे हो, कहीं पे भी आया, मेरे से बुरा कोई नहीं होगा। मतलब आपको हो सकता है शायद ये वर्ड्स थोड़े से अजीब लग रहे हो, बट एक्चुअली this irritates. जब बच्चा, जब बच्चे को सारी इंफॉर्मेशन दे दी जाए और उसके बावजूद वो इंफॉर्मेशन मांग रहा है, वो ये लेक्चर पता नहीं शायद देख रहा है कि नहीं देख रहा है, पर ये लेक्चर दिया ही इसीलिए ताकि आपको इंफॉर्मेशन मिले, उसके बावजूद अगर आप मुझसे ये चीज बार-बार पूछोगे तो शायद मैं अपना पेशेंस खो दूंगा। तो प्लीज 31 मार्च से पहले मुझसे कोई नहीं पूछेगा, ना we smart team से कोई पूछेगा कि लेक्चर्स कब तक अपलोड होंगे। हाँ, अगर 31 मार्च तक पूरे लेक्चर अपलोड नहीं हो पाए तो उसके बाद मेरी जिम्मेदारी, आप डेफिनेटली मुझे परेशान कर सकते हो, मुझे पूछ सकते हो, मुझे गालियां दे सकते हो, बट 31 मार्च से पहले आप नहीं पूछेंगे। 31 मार्च तक मेरी पूरी कोशिश है कि मैं सारे लेक्चर्स अपलोड कर लूं, ठीक है। अच्छा, तो सर जी मैंने आपको ये तरी, एक तरीके से बता दिया कि हम क्या करने वाले हैं। आपको ये लेक्चर्स अपडेशंस के तौर पर दिए गए हैं। अच्छा, ये लेक्चर्स बेसिकली जिन बच्चों ने मेरा एफआर फास्ट ट्रैक खरीदा है, बूस्टर खरीदा है, उनके लिए भी है। जिन्होंने मेरा पुराना एफआर रेगुलर बैच खरीदा है उनके लिए भी है। जिन्होंने मेरे से कभी नहीं पढ़ा है उनके लिए भी है। जिन्होंने फास्ट ट्रैक और बूस्टर खरीदा है 5 फरवरी के बाद, टेंटेटिवली मैं मान के चल रहा हूं 5 फरवरी 2021 के बाद, उनको ये लेक्चर्स देखने के लिए जो सीरियल की लगेगी, क्योंकि इंक्रिप्टेड है, उनको ये सीरियल की साथ में उनको मिली होगी। पर जिन्होंने ये लेक्चर्स अलग से खरीदे हैं, ये इस प्रोडक्ट को स्पेशली अवेल किया है, तो उनको इसकी सीरियल की उनके लॉगिन में मिलेगी। जिन्होंने 5 फरवरी से लेकर एफआर फास्ट ट्रैक या एफआर बूस्टर खरीदा है तो उनको फास्ट ट्रैक और बूस्टर के साथ दो दो कीज मिली होंगी। पहली की जो उनको नॉर्मल जो उनको लेक्चर्स देखने हैं, जैसे फास्ट ट्रैक में 40 लेक्चर्स है तो 40 के 40 उनको देखने हैं, जैसे बूस्टर है तो बूस्टर के उनको जो भी ट्वेंटी टू लेक्चर्स देखने हैं, और उसके साथ उनको एक और सीरियल की मिली होगी जो इन सारे इंक्रिप्टेड लेक्चर्स के साथ प्ले होगी। मैं आपको यह भी बता देता हूं कि सीरियल की अगर आपको नहीं मिली है तो वो कैसे मिलेगी। सीरियल की कभी मेल पे नहीं आएगी आपको मैक्सिमम, जब तक हमारी तरफ से कोई गलती ना हुई हो। आपको सीरियल की कैसे मिलेगी वो भी मैं आपको बता देता हूं। आप जब अपने लॉगिन पे जाएंगे, लॉगिन मतलब, लॉगिन का मतलब ये हुआ जब आप यहां पर अपना लॉगिन करेंगे, इधर लॉगिन दिया हुआ है, मैंने अभी अपना लॉगिन ओपन करके रखा है। जब आप अपना लॉगिन ओपन करेंगे तो आप दिखेगा, जैसे मेरे ये लॉगिन मेरा है एज ए स्टूडेंट के तौर पर, तो आप लॉगिन में ऑर्डर स्टेटस के अंदर जाएंगे। जैसे ही आप ऑर्डर स्टेटस के अंदर जाएंगे, ये तो कोई दूसरा प्रोडक्ट है, ये तो पुराना प्रोडक्ट है, सिर्फ एक एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूं। यहां पर आपको कोर्स एक्टिवेशन में जाना है। कोर्स एक्टिवेशन में जैसे ही आप जाओगे, यहां पर आप, जैसे मेरा यहां पर दिखा रहा है शो की, शो की से पहले आपको दिखाएगा जनरेट की। अगर आपने पहले से ही जनरेट करके रखा होगा, जैसे मैंने करके रखा है, तो यहां पर आपको शो की बताएगा। आप जैसे ही की शो, शो की क्लिक करोगे तो आपको यहां पर सीरियल की बता देगा।
अब जिन्होंने एफ आर फास्ट ट्रैक या बूस्टर अवेल किया था उनको दो दो कीज उनके ऑर्डर स्टेटस में मिल गई होंगी। जिन्होंने F R fast track booster कुछ भी ऑर्डर नहीं किया, जिन्होंने आ, ये वाला प्रोडक्ट सेपरेटली ऑर्डर किया, ये वाला प्रोडक्ट सेपरेटली, इसका मतलब जिन्होंने तीन पांच फरवरी से पहले कभी भी, पांच फरवरी 2021 से पहले कभी भी अगर मेरा कोई प्रोडक्ट खरीदा था, नहीं खरीदा कुछ भी, तो उनको अलग से उन्होंने ये प्रोडक्ट डेफिनेटली खरीदा होगा हंड्रेड रुपीज पे करके, तो उनके भी ऑर्डर स्टेटस में जाके सीरियल की आपको मिल जाएगी, ठीक है ना। तो ये सारी बातें मैंने आपको बता दी। इवन मैंने आपको बता दी कि धीरे धीरे आपको यहां पर लेक्चर्स अपलोड होते हुए दिखेंगे और धीरे धीरे यहां पर आपको कोर्स पीडीएफ में भी पीडीएफ्स आपको अपलोड होते हुए दिखेंगे, ठीक है ना। तो किसी भी तरीके में से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, ठीक है। तो बच्चों मैं आपको बस इतना बताना चाहता हूं कि प्रॉब्लम तभी होती है जब आप लेक्चर्स, जब आप प्रॉपर इंफॉर्मेशन आपको नहीं मिलती। प्रॉब्लम तब होती है जब आपको इंफॉर्मेशन दी जाए बट आपने उस इंफॉर्मेशन को सुना ही नहीं। और जब प्रॉब्लम होती है तो आप डेफिनेटली हमें वी स्मार्ट को, फैकल्टी को कांटेक्ट करने की कोशिश करते हो, और अगर हमारी तरफ से आपको रिस्पॉन्स नहीं मिला तो डेफिनेटली आप फ्रस्ट्रेट होगे। और यहां पर आपकी फ्रस्ट्रेशन को कम करने के लिए ही यह वीडियो बनाया गया है और इसको मैंने लेक्चर नंबर वन दिया है ताकि आप पूरा पूरा लेक्चर देखें। आमतौर पर क्या होता है, बच्चा इंट्रो लेक्चर देखना ही नहीं है, तो मैंने इसको जानबूझ के लेक्चर नंबर वन बोला है ताकि आप प्रॉपरली ये वीडियो को देखें और उसके बाद ही आप आगे के इंक्रिप्टेड लेक्चर्स को प्ले करें, ठीक है। I hope आपको सारी इंफॉर्मेशन मेरी तरफ से मिल गई होगी। अब आपको अपनी तरफ से बस मेहनत करनी है, आपको सारे लेक्चर्स देखने हैं और I hope आप आराम आराम से सारे के सारे लेक्चर्स देख के खत्म करेंगे और आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। इन केस अगर आपको कोई डिफिकल्टी होती है इसके अलावा तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, वी स्मार्ट टीम को ज़रूर आप मेल कर सकते हैं। I T help at the rate V smart academy dot com, I T help, I T help at the rate V smart academy dot com या फिर contact at the rate V smart academy dot com पे आप मेल डाल सकते हो अगर आपको कोई और प्रॉब्लम होती है तो, ठीक है। आप इन लेक्चर्स को देखने के बाद फीडबैक मुझे जरूर दीजिएगा, चाहे आपको लेक्चर्स अच्छे लगे चाहे आपको लेक्चर्स बुरे लगे, मुझे जरूर फीडबैक दीजिएगा ताकि मैं अपने आप को इंप्रूव कर सकूं। थैंक यू सो मच, अभी के लिए इतना ही, बाय बाय, जय माता दी, अल्लाह हाफिज। लेक्चर नंबर टू आप देखना शुरू कर सकते हो।